हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें STV Haryana news.
नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश और मैं हूं आपके साथ शुभेंदु सिंह। हरियाणा के नए मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री कल शपथ ग्रहण करेंगे। दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट पर शपथ ग्रहण समारोह होगा और सारी तस्वीर साफ हो चुकी है। लेकिन जिस JJP के समर्थन से BJP प्रदेश में सरकार बनाने जा रही है, क्या उसने निस्वार्थ और जनसेवा की भावना से अपना समर्थन BJP को दिया या फिर मंत्री पद का कोई मोह भी है? हरियाणा की सियासत की तस्वीर पर आज हम करेंगे चर्चा, लेकिन उससे पहले जरा एक रिपोर्ट आप देखिए। आ, लेकिन रिपोर्ट आपको दिखाएं, लेकिन उससे पहले जरा हम आपको ये बता रहे हैं कि ये तस्वीरें आपके सामने हैं। रविवार को दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट पर Manohar Lal Khattar मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। Dushyant Chautala राज्य के अगले उप मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ले सकते हैं। हालांकि इसको लेकर के नैना चौटाला का नाम आ, चर्चा में चल रहा था, लेकिन क्लियर क्या होता है, तय क्या होता है, ये फिलहाल अपने आप में देखना बेहद दिलचस्प है। लेकिन राज्यपाल से मुलाकात कर Manohar Lal Khattar ने सरकार बनाने का अपना दावा पेश किया है और इस दावे के साथ ये तय होता हुआ नजर आ रहा है कि सरकार BJP और JJP मिलकर बनाने जा रहे हैं। और इससे पहले Manohar Lal Khattar को भाजपा यानी कि BJP विधायक दल का नेता चुन लिया गया। खट्टर के नाम का प्रस्ताव विधायक Anil Vij और तमाम दूसरे नेताओं की तरफ से रखा गया और समर्थन इसका किया गया। लेकिन आपको बता दें कि इस दौरान कई चीजें, कई घटनाक्रम इस दौरान हुए हैं। सियासत में स्वार्थ निहित होता है, ये कहा जाता है कि राजनीति और सियासत के अंदर कहीं ना कहीं स्वार्थ भी होता है। लेकिन Jananayak Janata Party की तरफ से क्या किसी स्वार्थ के जरिए समर्थन दिया गया और कितना इसका प्रभाव आने वाले समय की राजनीति पर होगा, ये फिलहाल देखना बेहद दिलचस्प है। लेकिन सवाल यह भी है कि JJP के समर्थन से जो BJP सरकार बना रही है, क्या मंत्रिमंडल में JJP के विधायकों को भी उतनी तरजीह दी जाती है? आ, ये फिलहाल देखना बेहद दिलचस्प है। और क्या अंदर खाने JJP की पद को लेकर कोई मांग भी है? और इन सभी सवालों के साथ शपथ ग्रहण का इंतजार करना होगा। और कल की तस्वीर जब सवा दो बजे ये सब कुछ साफ होगा कि कौन कौन से चेहरे हैं जो कि मंत्री पद की शपथ लेंगे, वो स्पष्ट होगा। लेकिन एक चेहरा साफ जो कि सीएम का चेहरा है वो क्लियर हो चुका है। डिप्टी सीएम को लेकर कल से ही चर्चाएं बहुत तेज थी कि Dushyant Chautala या फिर उनकी पार्टी से नैना चौटाला को डिप्टी सीएम का पद दिया जा सकता है। लेकिन क्या इसमें और तस्वीरें जोड़कर देखें, क्योंकि ये सिर्फ एक तस्वीर है, एक बड़ा पद JJP की तरफ जाता हुआ, लेकिन क्या और दूसरे मंत्री पद भी JJP के पास जाएंगे? क्या JJP और कई मंत्री पद मांगेगी? कल दो या तीन आ, कुछ इस संख्या के अंदर Jananayak Janata Party की तरफ से ये चल रहा था कि इतने मंत्री पद जो हैं उनको चाहिए, आ, लेकिन क्या इस पर अभी तक बातचीत हुई है? क्योंकि आ, कल हालांकि सभी चीजों को लेकर स्थिति साफ हो चुकी थी, लेकिन मीडिया के सामने ज्यादा डिस्क्लोज नहीं किया गया। लेकिन आपको बता दें कि शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए अजय चौटाला भी पहुंचेंगे, फरलो उनको मिल चुकी है। JJP अध्यक्ष Dushyant Chautala के पिता अजय चौटाला तिहाड़ जेल से बाहर आएंगे और तिहाड़ जेल प्रशासन ने उन्हें दो हफ्ते की फरलो दी है। और अब सभी की नजरें इस पर हैं कि मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद मनोहर लाल खट्टर किन विधायकों पर भरोसा जताते हैं और किन को वो मंत्री पद के अंदर शामिल करते हैं, अपनी यानी कि कैबिनेट के अंदर शामिल करते हैं। कौन से वो चेहरे होंगे जिनको अपने साथ सबसे भरोसेमंद वो मानते हैं और कौन मंत्रिमंडल में शामिल होगा, ये फिलहाल देखना होगा। लेकिन JJP से किस विधायक की किस्मत चमकेगी, ये देखना भी बेहद दिलचस्प है। हालांकि यहां पर यह भी है कि आ, कुछ निर्दलीय विधायकों का समर्थन अभी भी BJP के पास है, तो क्या उनमें से भी किसी विधायक को कुछ बड़ा पद दिया जा सकता है, ये अपने आप में बेहद दिलचस्प है। लेकिन आ, विपक्ष की क्या इसमें भूमिका होगी, विपक्ष अब किन मुद्दों को लेकर, क्योंकि Jananayak Janata Party अभी तक सरकार के खिलाफ सवाल उठाते हुए अब इस रास्ते पर पहुंची है और सरकार आ, बनाने की भूमिका में, यानी कि हरियाणा के अंदर किंग मेकर की भूमिका में जब Jananayak Janata Party इस स्थिति में पहुंची तो सबसे बड़ा कारण इसके पीछे यही था कि सरकार को उन्होंने सीधे सीधे निशाने पर रखा, लेकिन अब खुद वो सरकार का हिस्सा हैं, तो क्या होगा, कैसे होगा और क्या वाकई में जनता से जो उन्होंने वादे किए थे और खास करके जो जाट वोट बैंक है उसको लेकर के, क्योंकि ज्यादातर सीटें यदि देखें तो जहां जहां भी Jananayak Janata Party के नेता जीते हैं या प्रत्याशी उनके जीते हैं, BJP के बड़े नेताओं को उन्होंने हराया है। तो यानी कि ये अपने आप में एक बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज यहां पर हमने देखा कि जो जाट वोटर है वो एक तरफा जो है जाता है और Jananayak Janata Party में अपना भरोसा जताता है। तो ऐसे में स्थिति क्या है, क्या अब जब JJP जमीन पर जाती है तो क्या जाट वोटर्स जिन्होंने खुलकर उनका समर्थन किया था, क्या वो उनके साथ ही बने रहेंगे, ये अपने आप में देखना होगा। ये बड़ा सवाल है, लेकिन कल की तस्वीर के बाद बहुत कुछ साफ होने जा रहा है कि सरकार का रोड मैप क्या होगा। और कल Dushyant Chautala की तरफ से हालांकि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई थी जिसमें उन्होंने अपना कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बता दिया था, जिसमें पेंशन को लेकर चाहे बात हो, चाहे रोजगार को लेकर बात हो, हरियाणा वासियों को उसमें तरजीह देने की बात हो, रोजगार के अंदर पिछहत्तर फीसद का आंकड़ा उन्होंने पहले ही स्पष्ट कर दिया था। तो क्या ऐसे सभी चीजें BJP की तरफ से प्रमुखता के साथ सबसे पहले किन पर कदम उठाया जाएगा, यह देखना बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो सरकार बनती है उसकी प्राथमिकताएं क्या हैं और शुरुआत में किस तरीके से वो किन मुद्दों पर ज्यादा प्रभावशाली तरीके से काम करती है, किनको वो प्राथमिकताओं में रखती है, सबसे पहले किस पर वो कदम उठाती है, ये देखना बेहद खास है। क्योंकि जब JJP के साथ इससे पहले फ्री हैंड सरकार उनकी चल रही थी पांच साल तक, लेकिन अब Jananayak Janata Party के साथ उनकी साझा सरकार है, गठबंधन की सरकार है, तो कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि ऐसे में चीजें कुछ बदल सकती हैं और प्रायोरिटी यहां पर BJP की बदल सकती हैं। और ये हो सकता है कि जो Jananayak Janata Party के जो हार्डकोर मुद्दे हैं उनको पहले प्राथमिकता के साथ रखा जा सके। जैसा कि रोजगार को लेकर एक बहुत बड़ा सवाल आप इससे पहले पांच साल के दौरान भी रहा था, और चाहे इस पांच साल की बात कीजिए या कांग्रेस के समय भी इससे पहले उस दस साल के शासनकाल में भी रोजगार को लेकर एक बहुत बड़ा विषय उठता रहा। लेकिन यहां पर जो पिछहत्तर फीसद हरियाणा वासियों को तरजीह देने की बात की गई रोजगार के अंदर, तो ये कहीं ना कहीं ऐसी चीजें हैं जो कि लगता है कि इस गठबंधन में आ, आ, सरकार की जो भूमिका है और खास करके जो Jananayak Janata Party के अंदर जो पहले से इसको कहा गया कि पिछहत्तर फीसद जो हरियाणा वासी है उनको तरजीह दी जाए, तो क्या इससे BJP को भी फायदा मिलेगा यदि इस पर सबसे पहले वो कदम उठाते हैं तो? आ, लेकिन रोजगार सृजित कहां से होंगे, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल। लेकिन दूसरा जो बड़ा पहलू यहां पर किसानों को लेकर है और पेंशन को लेकर भी जो एक जिक्र Dushyant Chautala की तरफ से अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर किया गया था, तो ये वो सभी चीजें हैं जिसका यहां पर BJP किस रूप में इसको देखती है और क्या इस पर आगे आ, आ, किस तरीके से नजर आता है वो फिलहाल देखना होगा। इन सभी चीजों को लेकर चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले जरा एक रिपोर्ट आपको दिखा देते हैं।
रविवार को दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट पर मनोहर लाल मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। Dushyant Chautala राज्य के अगले उप मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ग्रहण करेंगे। राज्यपाल से मुलाकात कर मनोहर लाल ने सरकार बनाने का दावा भी पेश किया है। इससे पहले मनोहर लाल को BJP विधायक दल का नेता चुन लिया गया। मनोहर लाल के नाम का प्रस्ताव विधायक Anil Vij और कुंवरपाल ने रखा और अन्य BJP विधायकों ने उनका समर्थन किया।
पूरे BJP के केंद्रीय नेतृत्व की ओर से मैं मनोहर लाल जी का बहुत ही अभिनंदन करता हूं। यह हमारे लिए बहुत ही गर्व और गौरव की बात है। हम लोग राज्यपाल जी के यहां जाएंगे और वहां पर एक बहुत ही स्थायी सरकार बनेगी। औपचारिक आमंत्रण का आग्रह करेंगे, जिसमें Dushyant Chautala जी की पार्टी, और अपने इंडिपेंडेंट विधायकों का समर्थन होगा और बहुत ही स्थायी, प्रामाणिक, ईमानदार, प्रभावी सरकार यहां हम देंगे।
सियासत में स्वार्थ निहित होता है, ये बात किसी से छुपी नहीं है। सवाल ये भी है कि JJP के समर्थन से सरकार बना रही भारतीय जनता पार्टी क्या मंत्रिमंडल में JJP के विधायकों को जगह देगी? क्या अंदर खाने JJP की पद को लेकर कोई मांग भी है? इन सभी सवालों के साथ शपथ ग्रहण का इंतजार करना होगा।
थोड़ी देर में हम लोग राज्यपाल महोदय को अपनी ओर से अपनी ओर से पत्र देने के लिए जा रहे हैं कि वो भारतीय जनता पार्टी के नाते से जो नेता चुने गए हैं, जिसमें मेरे नाम का यहाँ एक प्रकार से चुना गया है नेता इस रूप में, और समर्थन के नाते जैसा हमारे केंद्रीय प्रेक्षक श्री रविशंकर जी ने बताया है, सब लोग हम मिलकर के और राज्यपाल महोदय के पास।
शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए अजय चौटाला भी पहुंचेंगे। JJP अध्यक्ष Dushyant Chautala के पिता अजय चौटाला तिहाड़ जेल से बाहर आएंगे। तिहाड़ जेल प्रशासन ने उन्हें दो हफ्ते की फरलो दी है। अब सभी की नजरें इस पर हैं कि मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद मनोहर लाल किन विधायकों पर भरोसा जताते हैं, कौन मंत्रिमंडल में शामिल होगा और JJP से किस विधायक की किस्मत चमकेगी। और सवाल ये भी कि अब क्या करेगा विपक्ष। Bureau report, Haryana news.
तो चलिए रिपोर्ट आपको दिखा दी है हमने और जरा जल्दी से आगे बढ़ते हैं और सभी खास मेहमानों से आपको मिलवा देते हैं। हमारे साथ राजनीतिक विश्लेषक डॉक्टर शालिनी यादव जी कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं, बहुत स्वागत है मैम आपका। राजनीतिक विश्लेषक योगेश कौशिक जी हमारे साथ कार्यक्रम में, बहुत स्वागत है सर आपका। और वरिष्ठ पत्रकार सीमा गिल जी हमारे साथ कार्यक्रम में, बहुत स्वागत है मैम आपका भी। लेकिन जरा जल्दी से मैं योगेश जी आपके पास जरा आता हूं और Jananayak Janata Party का समर्थन तो BJP को मिल चुका है, लेकिन इस नए गठबंधन को आप किस रूप में देखते हैं?
थोड़ा सा पीछे से चलते हैं इलेक्शन की शुरुआत के से। इलेक्शन की शुरुआत में JJP ने नारा दिया था कि अब की बार पिचहत्तर पार नहीं, अब की बार जमुना पार, ठीक है। तो और इनफैक्ट अगर आप देखा जाए तो ये चुनाव अल्टीमेटली जो हम बात किया करते थे यहाँ पे, जो हमें नहीं करनी चाहिए वैसे तो, पर जब ज़मीन पे वो वैसा होता है तो हमें ये बात करनी भी चाहिए ताकि लोगों तक फैक्ट्स पहुँचे। मैं ये मान के चल रहा था कि चुनाव जो है जाट वर्सेस नॉन जाट या जाट वर्सेस पंजाबी ये होगा और अल्टीमेटली वो हुआ। दूसरा पर्सनैलिटी क्लैश होना था, वो हुआ कि हुड्डा वर्सेस खट्टर सामने नजर आए, ठीक है। तो इन सारी चीजों को देखते हुए जाट वोटर्स ने एक मुश्त एक साइड होके वोट्स जो है वो जो भी हारता हुआ BJP का नजर आया उसको उन्होंने वोट डाला और उसका नतीजा ये है कि 48 से ये 40 पे आए, मींस बाई 20 परसेंट ये जो है माइनस हो गए हैं इन नंबर ऑफ सीट्स, तो वो कम हो गए, तो वो उनकी सीट कम पड़ गई है। अब Dushyant Chautala जी क्यों गए हैं, मैं उसको थोड़ा सा एनालाइज करके आपको बता देता हूं। मेरा मानना यह है कि Dushyant Chautala जी के 10 कैंडिडेट जो जीते हैं उनमें से उनको पूरा भरोसा ही नहीं रहा होगा कि ये मेरे साथ जुड़े रहेंगे या नहीं रहेंगे, इंटैक्ट रहेंगे या नहीं रहेंगे। कहीं ऐसा ना हो कि सिर्फ हम माँ बेटे रह जाएं और बाकी सारे के सारे टूट के BJP में चले जाएं, जो कि हरियाणा का पुराना इतिहास भी रहा है। कांग्रेस ने ऐसा किया था जिस टाइम पे बिश्नोई जी के टूट के और चले गए थे और पांच साल सरकार चली, उसके बाद कोर्ट में चाहे जो मर्जी हुआ वो हो गया, सरकार लेकिन चल गई वो। तो दुष्यंत जी को शायद ये डर रहा होगा। अदरवाइज दुष्यंत जी की बाइट्स अगर आप पहले देखेंगे, चुनाव शुरू जब वो काउंटिंग चल रही है तो उन बाइट्स में उन्होंने बिल्कुल क्लियरली कहा कि पहले तो कि भाई इनको बाहर करेंगे, बाद में बात ये आई कि मैं उसको सपोर्ट करूंगा जो मुझे सीएम बनाएगा। उसके बाद ये कहा कि भाई हम बैठ बैठ के बात करेंगे और बात के बाद नतीजा ये आया कि अकाली दल के जो चीफ हैं वो शिरोमणि अकाली दल, वो इनके पारिवारिक मित्र हैं, वो बात करेंगे और इनको सेट कर लेंगे, और वो उन्होंने कर लिया।
हम्म हम्म
यहाँ पे हमने ये भी बात पहले ही की थी कि जब जब कभी ऐसे हालात आते हैं तो ये डील होती है। इस डील में पैसा भी चलता है, प्रलोभन भी चलता है और प्रेशर भी चलता है, क्योंकि तीनों चीजें कहीं पे किसी के
नहीं तो क्या यहां पर मौके की नजाकत थी या फिर प्रेशर ज्यादा हो गया था?
देखिए, आपकी विन विन सिचुएशन कैसे होती है? विन विन सिचुएशन दोनों तरफ से, BJP को भी लग रहा है, BJP अदरवाइज उन सात आठ को ले सकती थी, उनको लेके अपना चला सकती थी, वो कर सकती थी वो, पर उन्होंने कहा हम आज सात आठ लोगों को मैनेज करें, इससे चाहे एक आदमी को मैनेज करते हैं, और एक आदमी को मैनेज करके जो हमें करना है वो तो हम करते ही रहेंगे, जैसा शिवसेना के साथ वहां पे कर रहे हैं। वो अल्टीमेटली क्या है, BJP की एक अपनी प्लानिंग है। आप अगर पूरे हिंदुस्तान का इतिहास उठा के देखें कि जिसके साथ उन्होंने चुनाव लड़ा पहले एक ला, लार्जर रीजनल पार्टी के साथ, वो जहां पे खुद छोटे रहे शुरू में, बाद में अल्टीमेटली उसको छोटा कर दिया और खुद बड़े हो गए। उसके पीछे बहुत सारे रीजन है, क्योंकि आज के दिन तो वो रीजन और भी बड़े हो गए हैं। BJP के पास बेतहाशा पैसा है, BJP के पास हर वो सुविधा है जो चाहिए होती है, BJP के पास सब कुछ है।
नहीं ठीक है, हाँ
तो वो BJP अल्टीमेटली जो भी होगा, अब व्यापार में भी ऐसा ही होता है।
नहीं तो राजनीति भी तो इसी का नाम है। और और जब भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दस साल जब हाँ
हाँ, राजनीति भी इसी का नाम है, मैं मानता हूं, नहीं मैं उसे गलत नहीं कह रहा, आप उस मैं ये नहीं कह रहा कि वो गलत है। हाँ ठीक है, आपका अधिकार है, आपको ये करना है, आपको देखिए राजनीति का मतलब ही ये है, आप 300 पे हैं आज के दिन, तो 300 से अगर आप 350 जाना चाहते हैं अगले चुनाव में, वो कैसे जाएंगे? तो उसमें कांग्रेस के 50 में से कितने तो खत्म कर सकते हैं आप, नहीं कर पाएंगे शायद, क्योंकि उससे नीचे वो कहां तक जाएंगे वो। उसके अलावा बचते हैं बाकी के लोग, तो उनमें से किस किस को निपटा सकते हैं वो प्लानिंग होती है, ये करते हैं, तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है।
ठीक है, ठीक है,
और इनका वोट बैंक भी अगर ईमानदारी से देखें तो वही टूट के गया था पिछले चुनाव में ज्यादातर, हालांकि कांग्रेस भी माइनस में गई थी, पर ज्यादातर जो इनेलो का टूट के गया और उससे लाभ मिला। और उस बेल्ट में अगर आप ध्यान दें तो बाबा ने इनकी मदद कर दी थी लास्ट मोमेंट में, तो ये 48 के 47 पहुंच गए थे वो, तो कुल मिला के ये नतीजा था।
ठीक है, ठीक है। आ, कल की कैबिनेट को लेकर जो चेहरे होंगे उनको उनका भी जिक्र हम करेंगे, लेकिन जरा उससे पहले जरा विश्लेषण हम कर रहे हैं। शालिनी जी, इस पर क्या आपको लग रहा है कि ये Dushyant Chautala की तरफ से जो गठबंधन का आ, जो कदम उठाया गया है BJP के साथ हरियाणा के अंदर, आपको लग रहा है कि ये हरियाणा की सियासत में सरकार बनाने की दिशा में तो आगे बढ़ गए, लेकिन जो उनका ग्राउंड था वो ग्राउंड कहीं कमजोर ना पड़ जाए?
देखिए शुभेंदु जी, आपके चैनल पे उस दिन भी बात हुई थी जब चुनाव खत्म हुए थे, जब मतदान की गिनती खत्म हुई थी और ये रिजल्ट्स आए थे सामने, तो यही चीज़ डिस्कस हुई थी और उस वक्त लग रहा था कि भाजपा जो है वो निर्दलीय कैंडिडेट्स को ज़्यादा अपनी तरफ लेने की कोशिश कर रही थी कि पहला उसका जो मकसद था वो यही था कि इन लोगों को किसी तरह कन्विंस कर लिया जाए और उसके बाद JJP जो थी वो कांग्रेस की तरफ जाती हुई या कांग्रेस के साथ एक तरह से गठबंधन जो उनका हो सकता था उसकी एक पॉसिबिलिटी नजर आ रही थी। तब भी ये एक सवाल उठा था और मैंने तब भी यही कहा था कि अगर Dushyant Chautala विपक्ष में बैठते हैं, अगर वो सरकार नहीं बनाते तो वो एक ऐसा चेहरा थे इस इलेक्शन में और पिछले 11 महीनों में जो हरियाणा की राजनीति में उभरे हैं एक नया ही चेहरा लेके, बिल्कुल जो कि जो इनेलो की जो ट्रेडिशनल राजनीति है जो चलती आई है सदियों से, उससे एक और कदम आगे बढ़ा के वो अपने आप को एक युवाओं के नेता की तरह और एक प्रोग्रेसिव नेता की तरह प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे थे। अब भी अगर हम देखें तो उसमें वो युवाओं वाला जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम है उसमें उन्होंने युवाओं को सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण माना है और उनको महत्ता दी है। तब भी मैंने ये बात कही थी कि अगर ये विपक्ष में बैठते हैं तो हरियाणा में वैकल्पिक राजनीति की शुरुआत अगर वो करना चाहें तो बहुत बेहतर हो सकती है और नए चेहरों को नई तरह की लीडरशिप, 21वीं सदी को जिस तरह की ज़रूरत है उस तरह की लीडरशिप के उभरने के पूरे आसार और पूरी ज़मीन तैयार है। अगर वो भाजपा में जाते हैं तो हम ये देखेंगे कि ट्रेडिशनल राजनीति, पारंपरिक परंपरा के तरीके से जो राजनीति होती है वही चलती जा रही है। क्या वो किस तरह के राजनीतिज्ञ हैं, ये अब की बार इस चीज का फैसला होगा। तो जब हम जिस तरह से देख रहे हैं कि उन्होंने जब अब भाजपा का दामन थाम ही लिया है एक तरीके से कहिए या भाजपा की सरकार को आगे बढ़ाया, तो मैं बिल्कुल ठीक मानती हूँ जैसे योगेश जी कह रहे थे कि उनके सामने अपने खुद के राजनीतिक सर्वाइवल का भी एक सवाल था कि अगर वो पार्टी नहीं, भाजपा के साथ सरकार नहीं बनाते तो उनके जो जितने जो कैंडिडेट्स जीते हैं, जो आए थे वो दूसरी पार्टियों से, उनको तोड़ना, भाजपा उनको तोड़ने की पूरी कोशिश करती है अपनी सरकार बनाने के लिए, और उनमें से कितने लोगों को वो साथ रख के ले जा पाते, ये एक बड़ा सवाल उठ जाता है। एक तरीके से देखा जाए तो उन्होंने जजपा का सर्वाइवल इस चीज से पक्का कर लिया है कि जजपा तो सर्वाइव कर ही रही है, लेकिन जनता के बीच में इसका क्या मैसेज गया है। और जो इनेलो जो हमेशा से किसान आ, की राजनीति करती आई है, किसानों की, वो जो एक सेगमेंट था जिसके लीडर Dushyant Chautala माने भी जा रहे थे और उनको उसका अपना जो राजनीतिक उनको जो लेगेसी मिली है वो उनके हाथ में थी। अब ये देखना पड़ेगा कि अब एक ये बहुत ही क्रिटिकल, बहुत ही इंटरेस्टिंग मोड़ आया है उनके राजनीतिक करियर में कि अब वो किसके साथ जाते हैं। क्या वो अपने आप को युवाओं, और युवाओं का मतलब है कि हरियाणा के पूरे बेरोजगार युवा जो हैं, हरियाणा के जो आ, आ, जो युवा सेगमेंट है जो उठ रहा है, उभर रहा है, उसका लीडर बनाना चाह रहे हैं। क्या वो अपनी जो इनेलो की जो परंपरा है अभी तक चलती आ रही है उससे कट ऑफ कर रहे हैं? बहुत नए सवाल उभर के आते हैं, बहुत नई अपॉर्चुनिटी भी है Dushyant Chautala के सामने, लेकिन इस वक्त कोई ये चीज़ मना नहीं कर पाएगा कि मेरा मानना है कि आज भी अगर आप देख रहे हैं तो हरियाणा की राजनीति में आगे के कई साल Dushyant Chautala के नाम डेफिनेटली लिखे हुए हैं।
ठीक है, हम्म हम्म ठीक है, लेकिन लेकिन इस इस स्वरूप को सीमा जी, Dushyant Chautala का एक कदम, लेकिन यहाँ जजपा के सर्वाइवल के लिए तो बहुत अच्छा कदम, सरकार में आ गए, फ्लो में आ गए और अपने जो टीम है उसको बचाकर भी रखा, लेकिन ग्राउंड पर क्या जवाब देंगे? जिस वोटर को अपने साथ जोड़ करके रखा, BJP के बड़े बड़े दिग्गजों को हराया जजपा के कैंडिडेट्स ने, वहां पर क्या कहेंगे, वहां पर क्या जवाब दिया जाएगा?
शुभेंदु, बिल्कुल मैं इसी बात को पहले भी आपसे कह रही थी कि अभी मुझे लगता है कि अब से पहले के जो 11 महीने थे वो दुष्यंत और JJP के लिए बहुत आसान थे, लेकिन अगले पाँच साल बहुत डिफिकल्ट होने वाले हैं। उसके पीछे वजह है, नंबर एक, एक जो भरोसा जनता ने उन पर जताया था उस पर कहीं डेंट लग गया है, ये तय है। ये स्टेप होने के बाद में जिन लोगों ने BJP के खिलाफ, सरकार के खिलाफ वोट किया था, वो अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं। तो जब जनता आपको, जनता आपकी यूएसपी है, क्योंकि अभी तक आप दुष्यंत के जितने भी पैटर्न को फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे कि उन्होंने एक इस तरह की इमेज क्रिएट की कि वो एक जनता के नेता है, जननायक जो उन्होंने नाम अपनी पार्टी के साथ जो जोड़ा था, जो देवीलाल का जो परसेप्शन को वो लेके चल रहे थे, उसके पीछे वजह यही थी कि वो अपने आप को देवीलाल जी की तरह रख रहे थे लोगों के सामने कि वो जनता से जुड़े हुए हैं, जनता के मुद्दे उनके लिए महत्वपूर्ण हैं। लेकिन अब जब बात आई इलेक्शन के बाद, जब रिजल्ट अब के बाद कैबिनेट में इन्वॉल्व होने की बात आई, तो थोड़ा धरातल पे दूसरे तरीके के एग्जाम्पल्स जनता के सामने आए हैं। तो अब उनको ये प्रूव करना कि मैं जनता के मेरे लिए महत्वपूर्ण है, ये उनको समझाना बहुत कठिन है, क्योंकि जो सबसे पहला स्टेप था वो सरकार में इन्वॉल्व होकर उन्होंने उनके मन में एक संशय पैदा कर दिया है। और दूसरी बात कि अगर अभी भी अगर, क्योंकि सबसे बड़ा चैलेंज जजपा के लिए यही है कि वो अपनी पार्टी को सस्टेन करें, दुष्यंत के पास यही है कि उन्होंने जो इमेज बनाई है उसको मेंटेन करें, तो उसके लिए बहुत आई मीन बहुत ही समझदारी वाली राजनीति उनको इस्तेमाल करनी पड़ेगी, अपनी राजनीतिक सूझबूझ के साथ में हर एक कदम को रखना पड़ेगा।
हम्म।
मुझे ऐसे लगता है कि वक्त है उनको और गहन अध्ययन करने का और किसी भी तरीके से वो इस तरह की परसेप्शन क्रिएट करें कि वो सरकार के साथ इन्वॉल्व ज़्यादा ना हो, सरकार के अंदर रह के भी सरकार में आ, किस तरीके प्रेशर क्रिएट कर सकते हैं ताकि जो उन्होंने जो मुद्दे उठाए हैं महिलाओं के लिए, एजुकेशन के लिए, एम्प्लॉयमेंट के लिए और जनता से जो किसान के लिए, बेरोजगारों के लिए, तो उन सब मुद्दों का सरकार पर किस तरह का प्रेशर बना सकते हैं, अगर वो उस रणनीति को लेके चलेंगे तो मेरे हिसाब से उनके जो उन्होंने जो एक स्टेप उठाया है ये किलिंग स्टेप है मेरे हिसाब से, लेकिन उनके पास रास्ता नहीं था, ये सच है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि पर्दे के पीछे की राजनीति क्या होती है। अगर वो ये स्टेप नहीं उठाते तो अगले पांच साल उनको सस्टेन करना मुश्किल हो जाता, लेकिन अगर जब उन्होंने उठा लिया है तो अब उनकी जो इमेज है उसको सस्टेन करना मुश्किल है। उस इमेज को मेंटेन करने के लिए उनको उसी आक्रामकता के साथ आ, सरकार के साथ रहना चाहिए। हो सकता है, मैं तो कहती हूँ अगर मैं मैं व्यक्तिगत तौर पर मैं उनकी जगह हूँ तो मैं सरकार में अपने को मंत्री ना बना के, जैसे अब डिप्टी सीएम की बात चल रही तो मैं मुझे लगता है कि ज्यादा बेटर ऑप्शन है कि नैना चौटाला को डिप्टी सीएम बनाएं और वो खुद फील्ड में रहे, क्योंकि BJP का टारगेट अब अगले पांच साल में यही होगा कि वो किसी भी तरीके से JJP को उभरने ना दें, क्योंकि उनका मेन मकसद जो मैं बिल्कुल
हम्म। और इसीलिए देखा भी था कि आज दिन भर जो चर्चाएं थी वो नैना चौटाला के नाम को लेकर थी, लेकिन बाद में सीएम ने यानी कि मनोहर लाल ने खुद कहा कि Dushyant Chautala डिप्टी सीएम होंगे।
ये ये एक्चुअली क्या है कि जो हम आगे की बात कर रहे हैं ना, वो बहुत गंभीर मुद्दा है ये कि चुनाव में लोग किसे वोट करते हैं या या कोई भी व्यक्ति या उसका व्यक्तित्व कैसे बनता है।
शुभेंदु जी, इसमें
जैसे अभी मैडम बात कर रही हैं, वो अब इनके एज ए नेता जो इन्होंने अभी तक 11 महीने में प्रूव किया था उस पर डेंट लग गया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब क्या होता है कि जैसे आदमी कोई भी संघर्ष करता हुआ नजर आता है जनता के लिए तो वो जनता का प्रिय हो जाता है। केजरीवाल जी के साथ ये हुआ, जनता के साथ वो नजर आए।
बिल्कुल सेम सेम परिस्थिति है आज।
और उसको बहुत इतिहास को बहुत पहले ले जाइए, जब कांग्रेस उस टाइम पे हुआ करती थी, अंग्रेजों के खिलाफ लोगों के लिए लड़ती नजर आई, तो उसने इतने साल राज कर लिया। तो क्या है कि जनता के लिए लड़ते हुए 11 महीने तो आप नजर आए, पर जैसे ही जिस जनता ने आपको जिसके विरोध में वोट दिया, आप इमीडिएटली उसके साथ खड़े हो गए, तो ये बहुत बड़ा डेंट, छोटा नहीं बहुत बड़ा डेंट है। अब मैं तीसरी बात करता हूं, मैं मैडम की बात से थोड़ा सा इत्तेफाक रखता हूं और थोड़ी सी ना इत्तेफाकी है मेरी। जैसे मैडम ने कहा कि ओके मजबूरी हो गई, आप आ गए मैदान में, अब दुष्यंत को तो सीएम बना, डिप्टी सीएम बनाना या मंत्रिमंडल में रखना एक मजबूरी है उनकी, ताकि BJP के माइनस भी उनके साथ जुड़े रहें। कल को वो ये ना कह सकें कि भाई मैं मेरा कोई इसमें कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। और चाहे नैना चौटाला जी हों चाहे Dushyant Chautala जी हों, मैं कहता हूं कि अगर पद लेना ही है, पहली बात तो नहीं लेना चाहिए, आपको अपने आप को भी रोकना है,
बिल्कुल नहीं लेना चाहिए।
सबसे बड़ी बात है कि पद को
अपने आप को भी रोकना है, अपने अपने आप को भी सस्टेन करना है और आपको अपनी राजनीति आगे भी बढ़ानी है। तो आप ये कहो कि जनता के हित में मैं BJP क्योंकि लार्जेस्ट पार्टी है,
नहीं, लेकिन लेकिन मुझे लगता है कि जो जो नारा Dushyant Chautala के लिए सीएम आया सीएम आया, कम से कम डिप्टी सीएम अगर बन जाएंगे तो उस नारे को सार्थक तो यहाँ कर ही लेंगे।
नहीं, लेकिन ना ये मैं कह रहा हूं, मैं मैं गारंटी करता हूं, आप अगर जो भी लोग आप इस पे सोशल मीडिया पे चेक कराइए, आप उनकी खिलाफत शुरू हो चुकी है।
देखिए हाँ। हम्म। शुरू हो चुकी है।
जिन्होंने वोट डाला था वो खिलाफत शुरू कर चुके हैं। इसका मतलब ये है, अच्छा एक चीज और होती है, आपको आज ही वोट दिया है, किसी रीजन के लिए दिया है और आप कल ही उसको धोखा दे रहे हैं, तो इमीडिएटली बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है दिमाग पे।
सोशल मीडिया पे
हम्म।
और यही धोखा चार छह महीने खिसका लेते शायद, लोगों की याददाश्त थोड़ा सा ढीली पड़ने देते, उसके बाद पद ले लेते।
हम्म। लेकिन इतना समय नहीं था, इतना समय नहीं।
लेकिन नहीं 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 नहीं, मैं ये कह रहा हूं आप सपोर्ट कर रहे हो,
नहीं शुभेंदु जी,
हाँ।
आपने BJP को ये कह दिया जी हम आपको बाहर से सपोर्ट कर रहे हैं, आप सरकार चलाओ।
हम्म।
जनता को कहते हैं जनता के हित में हम ये सब किया हमने, लेकिन अगर ज, अगर जनता के खिलाफ करेंगे ये और हमारी बात नहीं मानेंगे तो इनकी बाहें हम भी मरोड़ेंगे जैसे BJP करती है।
शालिनी जी।
शुभेंदु जी देखिए, यही पॉलिटिकल कंपल्शंस होती हैं। सियासी जीत बेशक हो सकती है ये Dushyant Chautala के लिए, लेकिन एक मॉरल जीत नहीं है। जहां तक जनता में वही बात हो रही है कि कल आपने ये कहा, आज आप ये कह रहे हैं, और याद रखिए कि अब जब यहाँ इनको जज किया जाएगा, अगला एक एक कदम इनको फूंक फूंक के रखना पड़ेगा।
इवन सियासी भी नहीं है,
एक एक एक
ये
सियासी जीत भी नहीं कहूंगा
नहीं, एक एक जीत लॉन्ग टर्म में नुकसान है, शॉर्ट टर्म में गेन है, लॉन्ग टर्म में इनको नुकसान है।
पॉलिटिकली लॉन्ग टर्म में नुकसान होगा। हाँ, शॉर्ट टर्म में फायदा हो गया
और जब ये बात करेंगे तो याद रखिए, जनता जो हरियाणा की जनता है, जिसके लिए परिवार बहुत महत्वपूर्ण होता है, बार बार वो Dushyant Chautala की पारिवारिक जब इनेलो टूटी थी तब जिस तरह के एलिगेशंस उनके ऊपर लगाए गए थे, बड़ी मुश्किल से
कि BJP ने
कि
उन्होंने
इनको बी टीम है
BJP के बी टीम है, वो उन्होंने प्रूव कर दी।
बी टीम है। और अब इस तरह से करने के बाद जनता आपको, आप उसी पड़ाव पे आप अपने आप को लाके आप खड़ा कर रहे हैं। सरकार चलानी या अपनी टीम बचानी, देखिए ये जो लोग आए थे, जो जीते हैं, ये जीते जरूर हैं, लेकिन ये आए बाहर के ही थे, ये आपके जजपा के
अच्छा ये
हाँ, बाहर के ही हैं, यही बात तो असली
लोग नहीं थे। तो क्या ये वाकई में आपने जजपा को भी बचाया? एक तरीके से हमें लग रहा है, लेकिन जजपा नहीं बची है, ये सिर्फ वो दस या नौ लोग बचे जिनको आप बचाना चाह रहे हो,
बस।
लेकिन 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 हम हम एक चीज यहाँ पर और देख रहे हैं कि कांग्रेस जो बार बार कहती थी कि ये जजपा जो है BJP की बी टीम है, तो ये तो टारगेट करना बड़ा आसान हो गया कांग्रेस के लिए अब जजपा को और
उनको आपने सरकार में घुसाया। जी। हम्म।
नहीं तो प्रूव हो
सरकार को।
बिल्कुल
गया, it is
नहीं
आपने
proved now,
देखिए मैं
वही मैं कह रहा हूँ कि बहुत आसान हो गया ये टारगेट।
देखिए इसमें दूसरी चीज ये है कि
तो प्रूव्ड है। अभी तीसरी बात और करेंगे, ये तो दो ही बातें कर रहे हैं हम।
हम्म। पहले, पहले एक एक करके, हाँ।
हाँ योगेश जी एक एक सेकंड में कि देखिए दूसरी चीज ये है कि Dushyant Chautala के लिए वही बात है जो कह रहे हैं कि अगर आप सरकार को बाहर से सपोर्ट देते, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं योगेश जी, अगर आप कहते हैं बाहर से हम सपोर्ट दे रहे हैं, हाँ उनकी ये वाले जो लोग थे शायद वो हार जाते, शायद वो भाजपा में चले जाते।
ज्यादा से ज्यादा ये होता। लेकिन आज की जो जनता है, देखिए वही हम बार बार बात करते हैं, इक्कीसवीं सदी में हम देख रहे हैं विश्व भर में लोगों को राजनीतिज्ञों से निराशा होती जा रही है। और जब आप एक नए चेहरे की तरह उभरते हैं, एक नई तरह की राजनीति करने की बात करते हैं, जनता की उम्मीद जगती है। आप फिर जब इस तरह के कदम उठाते हैं तो जनता फिर वहीं पहुंच जाती है, कहती है कि नहीं, राजनीतिज्ञ तो जो है वो भरोसा नहीं किया जा सकता उसका, वो किसी वो कुछ भी काम कर सकता है सत्ता में रहने के लिए। अगर आपकी पार्टी टूटती, अगर ये लोग जाते भी, तो भी Dushyant Chautala को जो मॉरल विक्ट्री मिलती लोगों के बीच में, वो लॉन्ग टर्म में उनके फेवर में जाती, क्योंकि आज भी चौधरी देवीलाल की जब बात होती है तो बात मॉरल्स और एथिक्स की ही होती है, जिसके नाम पे ये लोग इतने साल तक राजनीति करते हैं।
बहुत बड़ी होती वो। देखिए एक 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 हाँ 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 ठीक।
यहाँ यहाँ हम एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकना होगा, छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे तो बहुत सारे और भी सवाल हैं। सवाल ये भी है कि अब जो कल जो नया स्वरूप सरकार का हम देखने जा रहे हैं उसके अंदर क्या स्वरूप होगा, चेहरे कौन होंगे, जरा इस बात को लेकर भी चर्चा, लेकिन छोटा सा ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है और सभी खास मेहमान लगातार हमारे साथ कार्यक्रम में बने हुए हैं। जरा जल्दी से आगे बढ़ते हैं और जरा बात कर लेते हैं कि JJP के मन में क्या है। BJP की तरफ से ऑफर तो डिप्टी सीएम पद दिया गया है, लेकिन JJP के मन में क्या चल रहा है? सीमा जी, आपको क्या नजर आता है JJP के मन में क्या चल रहा है? और उसके बाद जल्दी से फिर उस बात पर भी चर्चा करेंगे कि कल की कैबिनेट के अंदर कौन कौन से चेहरे शामिल होंगे, लेकिन सबसे पहले JJP के मन में क्या है, आपको क्या नजर आता है?
देखिए, अब राजनेताओं के मन की बात की तो आप बात ही मत कीजिए, क्योंकि राजनेताओं के मन को कोई नहीं समझ सकता। सबसे बड़ी कड़वी सच्चाई यही है कि राजनीति में जो दिखता है वो होता नहीं, और पर्दे के पीछे जो होता है उसको समझना कई बार जो बिल्कुल क्लोज लोग होते हैं वो भी नहीं समझ पाते कि इमीडिएट उसके बाद क्या होने वाला है। तो अभी ये मेरे लिए तो कहना बहुत मुश्किल है कि JJP के मन में क्या है, लेकिन हाँ ये जरूर है कि वो फंस चुके हैं और अब मेरे हिसाब से उनके पास यही एक तरीका है कि या बिल्कुल ये BJP का ट्रैप है और वो उस ट्रैप में फंस चुके हैं।
यानी कि इस गठबंधन को आप ट्रैप कहते हैं। हम्म।
अब उनके पास एक तरफ कुआं है और दूसरी तरफ खाई है, उनको एक तरफ आप कैसे इसमें सस्टेन करेंगे, ये मेरे लिए JJP के लिए बहुत चैलेंजिंग है।
हम्म।
और क्योंकि उसकी जो यूएसपी थी JJP की, वो आम आदमी से जुड़ने की थी और आपने उस पर डेंट मार दिया है और उसको अब पांच साल आपके साथ रहना है।
हम्म।
तो हो सकता है कि लॉन्ग टर्म में ऐसा कुछ हो, क्योंकि किसी के मन की बात आप नहीं समझ सकते, तो JJP के मन में या दुष्यंत जी के मन में ऐसा हो सकता है कि वो एक बड़ा BJP में जाट चेहरे के तौर पर मर्ज हो जाए, क्योंकि JJP को सस्टेन करना मुझे लगता है अगले पांच साल में BJP नहीं चाहेगी कि JJP सस्टेन करे, और जब BJP नहीं चाहेगी तो JJP को सस्टेन करना बहुत मुश्किल है।
हम्म। हम्म।
ये बड़ा चैलेंजिंग है उसके।
लेकिन हम देख रहे हैं कि जैसे चौधरी बीरेंद्र सिंह हो गए, ऐसे ऐसे चेहरे जो कि अब एक एज भी हो चुकी है और उनके बेटे जो हैं वो उतने बड़े जनता के साथ उतना जुड़ाव नहीं है।
जी। बिल्कुल।
Dushyant Chautala यंग हैं और जनता के साथ उतना जाट चेहरे के तौर पर जब सामने हैं, तो ये विकल्प आप समझ रहे हैं।
बिल्कुल। या बिल्कुल, क्योंकि आप देखेंगे अभिमन्यु उस तरीके से कनेक्ट नहीं कर पाते जाट कम्युनिटी के साथ में, ओपी धनखड़ के साथ भी एरोगेंसी वाला इशू होता है।
हम्म।
तो JJP में का जो से जो दुष्यंत आए हैं वो मेरे हिसाब से हो सकता है कल BJP का जाट चेहरा एक फ्यूचर के तौर पे हो, क्योंकि जे संभावनाएं कुछ भी हो सकती है, बट मुझे ऐसा लगता है कि अगर ऐसा होता है तो ये BJP के पाले में जा रहा है सारा कुछ, JJP के पास कुछ नहीं बचा है,
हम्म। चलिए खैर संभावनाएं तो कुछ भी हो सकती हैं। हाँ। हम्म। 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 अच्छा ठीक है, लेकिन अब जरा योगेश जी जरा मैं आपके पास आता हूँ और जरा कल की कैबिनेट को लेकर भी चर्चा कर लेते हैं कि कल की जो तस्वीर है आज जरा उसको लेकर डिस्कस कर लेते हैं कि आ, Anil Vij एक अच्छा खासा नाम लगातार पांचवी बार जीत कर आए हैं, तो जाहिर तौर पर जो है वो वो रहेंगे कैबिनेट में, लेकिन बस ये तय होना है कि आखिर कौन सा पोर्टफोलियो उनको मिलता है।
वो तो रहेंगे, वो तो रहेंगे, वो रहेंगे।
हम्म। हम्म।
प्लस उसके बाद ये भी डिसाइड कर दिया है कि डिप्टी सीएम, वो भी एक मंत्री ही है, कहने के लिए डिप्टी सीएम लगा दो आप, कहने के लिए वो भी मंत्री
हम्म।
लेकिन कोई पोर्टफोलियो साथ
हैं। वो पोर्टफोलियो क्या क्या मिलते हैं मुझे मालूम नहीं, वो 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 भी डिसाइडेड नहीं। अब इसमें मैं एक बहुत परेशानी की बात जो हरियाणा के लिए या हरियाणा की जनता के लिए देख रहा हूं वो मैं बात करता हूं।
हम्म।
ये बात हम पहले करी भी हमने, और पूरे पांच साल हम यही बात करते आए। जब जब कभी कोई प्रॉब्लम आती थी हम कहते थे ये अनएक्सपीरियंस्ड लोग हैं, इन लोगों को काम करना नहीं आता, ठीक है, और वो जनता ने प्रूव कर दिया उनके सारे मंत्री हरा के।
हम्म।
अभी भी अगर आप पूरे के पूरे जितने लोग जीत के आए हुए हैं इनको अगर देखते हैं तो उनमें ऐसे वो फिर से नजर नहीं आते। अब कुछ तो मजबूरी में बनेंगे। अगर दुष्यंत जी अपनी शर्त रखते हैं कि जी मेरे दो मंत्री और बनाओ उन्हें, और, और वो मांगेंगे अपने JJP को बचाने के लिए, उन्हें मांगना पड़ेगा।
हम्म। अच्छा, आपको क्या लगता है कितना अभी और बार्गेन हो सकता है, दो पद या तीन पद?
बारगेन का यह है कि BJP उनकी कुछ भी मान ले, अल्टीमेटली उनकी चलने नहीं देगी।
हम्म। हम्म।
मैं यही मान के चल रहा हूं कि जो उनको मिलेगा वो दो मैक्सिमम और, मतलब तीन इनको दे दिए, इतने में कहेंगे खुश रहो, इससे ज्यादा और कूदने की जरूरत नहीं है। शिवसेना इतनी बड़ी बार्गेनर है, उसको नहीं कुछ वो समझते हैं,
नहीं।
हम्म।
उसको समझने की बात छोड़ो, उनको कुछ भी कह देते हैं, वो कहते हैं ऐसा है दिवाली के बाद बात करेंगे, अभी मत बोलो, इस तरीके से बात करते हैं वो। सीएम और सीएम भूल जाओ तुम, सीएम तो हमारा ही है, बात खत्म। मतलब अगली लाइन ही नहीं बोलने देते उनको, इतनी बड़ी पार्टी को जिनके पास बहुत कुछ है, और इनकी इनसे बड़ी पार्टी थी वो एक जमाने में, ये उनकी छोटी पार्टी हुआ करते थे। सेम सेम वाज इनेलो, इनेलो बड़ी पार्टी होती थी, ये छोटी होती थी, इनेलो साठ पे लड़ती थी, ये तीस पे लड़ते थे।
हम्म। हम्म।
उनको इनेलो को खत्म करके तो JJP को ले आए, JJP को दस पे टिका दिया। अब वो दस पे खुद हैं, चालीस पे ये आ गए हैं।
हम्म।
अब आगे का भविष्य वो ऐसा ही चाहते हैं कि अगर ये मान लो एक पार्टी रहे भी तो ये ऐसे ही रहे बस कि हम लीडिंग में रहेंगे।
हम्म। ठीक है, ठीक है। शालिनी जी, कल की कैबिनेट को लेकर आपको क्या नजर आता है, क्या तस्वीर आपको नजर आती है?
बनवारी लाल जो कि पहले भी रहे हैं, कैबिनेट का हिस्सा रहे, तो इस बार उनको शामिल किया जाएगा या आपको और कोई ऐसा चेहरा जो नजर आता हो, या फिर आईएनएलडी से जो है अभय चौटाला जो उन्होंने अपना समर्थन दिया है, तो क्या ऐसा भी हो सकता है कि उनको एक सीट जो उनकी शामिल हुई है इस गठबंधन के अंदर, तो उनको भी कुछ मिल सकता है?
देखिए, बनवारी लाल जो हैं या कुछ एक पुराने चेहरे, उनको भाजपा को अब अपनी कैबिनेट में रखना, वैसे तो एक तरीके से कहें तो आप एक मजबूरी हो जाएगी, क्योंकि ये दिखाना पड़ेगा कि एक कंटिन्यूटी है पिछली गवर्नमेंट से अब तक, और ऐसा नहीं है कि पिछली सरकार में सारे ही मंत्री जो थे उनको जनता ने रिजेक्ट कर दिया है।
हम्म। हम्म।
तो कुछ एक से ये कंटिन्यूटी मेंटेन रखेंगे। जहां तक अभय चौटाला की बात होती है तो उनका जो एक बार्गेनिंग पोजीशन वो तब थी जब निर्दलीयों को लेके भाजपा सरकार बनाने की बात कर रही थी। अब जब पूरी जजपा उनके साथ आ गई है तो जो जहां इनको दस मिल गए हैं और इनको सिर्फ पांच की जरूरत थी, वहां अब किसी और से नेगोशिएट करने का इन, इनको कोई जरूरत नहीं है भाजपा को। तो मुझे नहीं लगता कि कोई अपनी मनमानी इस तरह से कर पाएगा। हाँ, अगर भाजपा ये चाहती है, देखिए मेरा ये भी मानना है कि भाजपा में, जैसे सीमा जी भी कह रही थी कि दुष्यंत आगे चल के भाजपा के लिए एक तरीके से जाट समुदाय को सेटिस्फाई करने का भी एक तरीका है उनको उनको डिप्यूटी सीएम बना देने के बाद, जो कि ये समुदाय अपनी राजनीतिक रसूख खोता हुआ मान के भाजपा से काफी नाराज था। तो जनता दुष्यंत को एक युवा चेहरे की तरह देख रही थी, कई उम्मीदें जगी थी, ये बात सत्य है। लेकिन साथ में ये भी एक सत्य है कि जनता की मेमोरी जो है, कि याददाश्त जो है, वो बहुत शॉर्ट टर्म होती है, कहा जाता है the public has a very short lived memory. अगला इलेक्शन पांच साल बाद आएगा। इस दौरान Dushyant Chautala अपने आप को कैसे पोजीशन करते हैं, वो किन मुद्दों पे क्या क्या डिसीजंस लेते हैं, सरकार के साथ कितना चलते हैं, और सरकार अपने कॉमन मिनिमम प्रोग्राम को पीछे हटता हुआ देख के या उसके ऊपर अगर कार्य ना हो तो उस वक्त वो जनता के मुद्दे कितने उठाते हैं, ये चीज़ें बहुत मायने रखेंगे कि अल्टीमेटली इस ये जो अभी उन, उन्होंने ये जो ये एक नया अरेंजमेंट किया है, इससे Dushyant Chautala जीत के निकलते हैं या हार के निकलते हैं।
देखिए अब जी जी।
जहां तक आप, योगेश जी एक मिनट, जहां तक आप कैबिनेट की बात कर रहे हैं तो जैसा कि योगेश जी ने कहा, मैं भी मानती हूं कि शायद दो और ये तीन डिप्यूटी सीएम मिला के अगर इनको होगा, यही इनको ऑफर किया जाएगा। और भाजपा बहुत अच्छे से जानती है कि जैसे महाराष्ट्र में वो किसी से वो नेगोशिएट नहीं करती है, कुछ पोजीशंस को लेके वो बिल्कुल भी नेगोशिएट नहीं करती है, वहां पे बात सुनी ही नहीं जाती है बिल्कुल। और रीजनल पार्टीज को खत्म करने का जो एक भाजपा का एक पूरा नेशनलिस्टिक, एक पूरा नेशन लेवल पे जो एक प्रोग्राम है, वो इसी के मद्देनजर अब आप रहते हुए आप देख लेंगे कि अब दो ही पार्टीज रह जाएंगी, एक कांग्रेस और एक BJP.
हम्म। ठीक है। हम्म।
उसमें Dushyant Chautala अपनी क्या पोजीशन बना पाते हैं, सरकार अपने सरकार के लिए क्या इंपॉर्टेंट चीजें, देखिए मेरे हिसाब से जो कुछ डिपार्टमेंट्स जिन पे जो जो आगे बहुत मायने रखने वाले हैं कि किस तरह से हैंडल होंगी क्रिटिकल डिपार्टमेंट।
हम्म।
सबसे पहला तो एग्रीकल्चर का डिपार्टमेंट है हरियाणा में, कि वो किसको दिया जाएगा, क्योंकि उस पर डिटरमिन होगा कि क्या, मेरे ख्याल से दुष्यंत एक वो डिपार्टमेंट है जो अपने किसी एक मंत्री जो उनका बनेगा उनको देना चाहेंगे, क्योंकि उनका पूरा एक वोट बैंक है, वो पूरा एक वोट बैंक है वो।
फोकस उनका उस पर।
तो एक वो मंत्रालय वो डेफिनेटली लेना चाहेंगे ताकि उनकी जो ये राजनीति हम कह रहे हैं एक पैरेलल या एक पैरेलल इमेज, और जितना उनकी इतने सालों की जो राजनीतिक जमीन है जो उनके बाप दादा के टाइम से चली आ रही है वो उनसे छिन ना जाए और वो अपनी एक इंडिपेंडेंट आइडेंटिटी बना के रख सके। लेकिन इसमें वो इवेंचुअली जाट लीडर का चेहरा बन के उभरेंगे, ये भी सही है। अगर वो दुष्यंत को वीक करना चाहेगी जब BJP, तो वो अभय चौटाला को भी एक सीट देगी।
ठीक है, ठीक है सीमा जी, मैं मैं जरा एक चीज़ और पूछना चाह रहा हूँ कि जाट चेहरे को, क्योंकि बहुत ज़्यादा डेंट इस बार के चुनाव में BJP को जाट वोटर्स की तरफ से मिला है, तो इस कैबिनेट के अंदर जो 20 वैसे तो कैंडिडेट खड़े किए गए थे, चार जीत कर आए, कमलेश ढांडा और ऐसे चार लोग हैं जो कि जीत कर आए हैं, तो जाट चेहरे को तरजीह कैबिनेट के अंदर देना बेहद ज़रूरी हो चुका है BJP के लिए, बैलेंसिंग करने के लिए।
बिल्कुल, मेरे हिसाब से इस इलेक्शन के जो रिजल्ट के बाद में BJP को ये समझ में आ गया है कि आप सिर्फ मतलब किसी एक कम्युनिटी को, स्पेसिफिकली जाट कम्युनिटी को आप इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि उसका असर इनको दिखाई दिया इस बार के इलेक्शन में।
हम्म।
तो वो कोशिश करेंगे, हालांकि पहले भी उन्होंने बैलेंस करने की कोशिश की है कि हम किसी तरीके से बैलेंस करें, लेकिन जो मैं जो समझ पाई हूँ BJP को अभी तक, BJP की पॉलिसी ये रहती है कि मतलब कोई भी इंडिविजुअल उनके ऊपर हावी ना हो। आप देखेंगे पिछले इलेक्शन के टाइम पे जब राव को अपनी बेटी को के लिए वो टिकट मांग रहे थे, ऐसा नहीं है कि एक टिकट दे सकते थे, लेकिन उनको लगा अगर हमने ये प्रोसेस को स्टार्ट कर दिया तो एक इंडिविजुअल जो प्रेशर बनता है पॉलिटिक्स में पार्टी पर, वो बनना कहीं शुरू ना हो जाए, ये एक नई रिवायत ना शुरू हो जाए।
हम्म।
तो उन्होंने वो मतलब रिस्क लिया, उनको नाराज किया, लेकिन उन्होंने उनकी बेटी को टिकट नहीं दिया।
हम्म।
जबकि एक पूरा अहीर बेल्ट है, आप देखेंगे गुड़गांव से लेके महेंद्रगढ़ तक एक पूरा अहीर बेल्ट है, लेकिन उन्होंने वो रिस्क लिया, बट उस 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 कम्युनिटी के लीडर के बेस पे किसी एक को हावी नहीं होने दिया।
हम्म।
ये अमित शाह की बहुत क्लियर विजन है और उनकी अपनी राजनीतिक जो मैनेजमेंट है उनका, उस, उसका एक बहुत बड़ा पॉइंट है कि वो किसी भी इंडिविजुअल को अपनी पार्टी और अपने जो उनके जो पॉइंट्स हैं उन पर हावी नहीं होने देते। तो मुझे लगता है यहाँ भी वो इस तरह की कोशिश तो करेंगे कि कहीं भी उनको ऐसा ना लगे कि आप स्पेसिफिकली लोगों से डर, एक कम्युनिटी से डर गए हैं या उसको फोकस कर रहे हैं, बट डेफिनेटली वो मैनेज करने की कोशिश करेंगे बहुत सॉफ्ट वे में।
हम्म। हम्म।
उसमें दुष्यंत को कैबिनेट में रख के एक अपने आप में चेहरा हो गया जाट का, एक चेहरा और हो, एक, एक अपनी पार्टी से एक चेहरा हो सकता है, जैसे महिपाल ढांडा हो सकते हैं या
हम्म। लेकिन अपनी पार्टी से जरूर रखेंगे क्योंकि हाँ। हाँ।
कमलेश ढांडा कलायत से।
कमलेश ढांडा भी हो सकते हैं।
हम्म
तो एक तो वो जरूर रखेंगे क्योंकि अभी दो लोग जो निकल गए हैं, अभिमन्यु भी निकल गए हैं और ओपी धनखड़ भी निकल गए हैं, तो उनको हाँ स्टैब्लिश चेहरे थे बिल्कुल, अब बनाने पड़ेंगे।
हम्म हम्म पहले एस्टैब्लिश चेहरे थे, जाट एस्टैब्लिश चेहरे थे पहले, लेकिन अब बनाने पड़ेंगे उनको।
तो
मजेदार बात ये होने वाली है शुभेंदु जी कि अब आप देखिए, अभी तक भाजपा में, हरियाणा की भाजपा सरकार में खट्टर के सामने, खट्टर को सबसे बड़ा चेहरा बनाया बनाया गया, उनके सामने कोई नहीं खड़ा होता था।
हम्म
अब एक इंडिपेंडेंट युवा डायनामिक लीडर आके इनके सामने खड़ा हो गया है।
हम्म
इन दोनों के बीच में जो रिश्ता होगा, जो कॉन्फ्लिक्ट होगा, ये दोनों आपस में एक दूसरे को कैसे मैनेज करते हैं, वो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज होगी जो मुझे आगे दिखता है कि इनके भाजपा, इस भाजपा सरकार में राजनीति में क्या हम एक टकराव सा देखेंगे, किस तरह से दोनों आपस में अपना मैनेज करके चल सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि अब बात आ गई है कि जो हम चेहरे की बात करते हैं, अब यहाँ पे एक आपने चेहरा ऐसा खड़ा कर दिया है जिसको इस वक्त चाहे कुछ भी हो, जो उन्होंने राजनीतिक फैसला लिया वो बात अलग है, लेकिन कोई ये मानने के लिए, ये हर आदमी ये मानता है कि हाँ अगर जजपा है वो 11 महीने में इतना काम करके, चाहे वो किसी भी तरह से आई हो, जो जीते हैं कैंडिडेट्स उनका बैकग्राउंड जब तक देख के बहुत बारीकी से कोई एनालाइज नहीं करेगा तो यही कहा जा रहा है कि देखिए टक्कर दी अकेले दुष्यंत ने, दुष्यंत एक चेहरा है, दुष्यंत एक बहुत बड़ी चीज है।
हम्म हम्म
अब उनके वो खट्टर सरकार के अंडर, खट्टर के सामने क्या होगी दोनों की इक्वेशन,
हम्म
एक एक चीज और मैं आपको इसमें ऐड करती हूँ शालिनी जी, आप देखेंगे पिछले, क्योंकि खट्टर की जो पर्सनैलिटी में एक बहुत बड़ा चेंज आया पिछले पाँच साल पहले जब वो मुख्यमंत्री बने थे और उसके बाद जब स्लोली अगर आप आज के उनके मुख्य पर्सनैलिटी को देखेंगे तो उनकी एरोगेंसी बढ़ी है।
ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा।
Anil Vij के साथ उनका जिस तरह का रिलेशन रहा है पिछले पाँच सालों में कि वो उनकी सेल्फ ईगो बहुत बड़ी हो जाती है कुछ चीजों को लेकर के, तो दुष्यंत के साथ साथ में लेके चलना, क्योंकि दुष्यंत भी अपने आप में उस तरह की पर्सनैलिटी है, तो ये
ठीक है। हम्म हम्म ठीक है,
अभी
सबसे बड़ा चैलेंज कैबिनेट में होगा।
ठीक है। मैं, मैं योगी जी, मैं आप जरा एक निर्दलियों को लेकर भी बात कर लेते हैं। निर्दलीय भी साथ में जुड़े हैं, लगता है बलराज कुंडू और तमाम और जो दूसरे विधायक जो जुड़े हैं, तो उनको भी कुछ कैबिनेट के अंदर तरजीह दी जा सकती है।
देखिए, तीन चार तो इनके अपने ही हैं।
हम्म
अब अब अपनों को वो कैसे समझाते हैं ये उन पे उनको डिपेंड करता है।
हम्म
लेकिन मेरा मानना है कि इन्हें इनकी भी फिर वहीं पे प्रॉब्लम आ जाती है कि ये ये प्रूव करना चाहते हैं कि तुम हमें छोड़ के गए थे ना तो मैं दरी पे बिठाएंगे, कुछ नहीं देंगे।
हम्म
और मेरे हिसाब से इनकी अगर ये थ्योरी है ये नहीं देंगे, बिल्कुल स्पष्ट बात करता हूं मैं, ठीक है।
हम्म हम्म
अब दूसरी बात करते हैं हम, जो इसके अलावा जैसे अभय सिंह जी का हम जिक्र कर रहे हैं, वो अभय सिंह जी को दुष्यंत का कुछ दे के और उसके पैरेलल करके मतलब दिखाने के लिए आ, आ, उसको कर दिया, और जब कैबिनेट में अगर आपस में लड़ाना होगा तो दोनों को लड़ाते रहेंगे। ये ये उनको डिफ्यूज करने का प्रोग्राम इनका चलेगा अगर वो इतना, क्योंकि वो प्लान करते हैं ऐसा।
बिल्कुल कर सकते हैं।
हम्म।
अब तीसरी बात करते हैं हम। हम सिर्फ़ जाट जाट की बात कर रहे हैं कि भाई जाट में ये फेसेस आ जाएँगे, ये आ जाएँगे।
हम्म। हम्म।
वो तो हो गया, एक पोर्शन हो गया। वो लोगों को सेटिस्फाई करने के लिए या दुष्यंत को सेटिस्फाई करने के लिए करेंगे।
हम्म।
अब अहीरवाल में से इनके पास कौन है?
हम्म।
एक अभय सिंह आईएएस हैं। अगर वो उनको करते हैं, पिछली बार भी एमएलए रहे हैं, अब की बार भी जीत गए हैं वो तो अगर उनको प्रमोट करते हैं तो क्योंकि वही हमारे यहाँ तो चलता है, कास्ट कॉम्बिनेशन तो बनाना पड़ेगा।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरे एक एस सी एस टी में से इनके पुराने मंत्री हैं, उनको शायद ये दे दें।
हम्म।
अब उसके बाद तीसरी तरफ़, चौथी तरफ़ अगर हम जाते हैं, और कास्ट की तरफ़ भी अगर जाते हैं, सीमा तिरखा सीनियर तो हैं,
सीमा तिरखा भी एक अच्छा नाम हो सकता है।
हम्म।
तो अब वो हाँ महिला के तौर पे इन्हें कोई ना कोई कविता जैन जी हार नहीं।
महिला के तौर पे इनके पास
हम्म।
अच्छा एक जो मंत्री मुझे नज़र आ रहे हैं कंफर्म्ड, वो मंगला जी नज़र आते हैं, दीपक मंगला, क्योंकि वो इनके बहुत क्लोज रहे हैं और उनको मुझे लगता है
हम्म। संघ के भी हैं और मुख्यमंत्री के करीबी भी हैं।
करीबी के अलावा मुख्यमंत्री जी का सारा काम ही पॉलिटिकल एडवाइजर थे उनके,
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
हारने के बाद पॉलिटिकल एडवाइजर थे, बहुत बड़ा उनका कद था उस टाइम पे, तो उनको कुछ ना कुछ बड़ा दिया जा सकता है।
हम्म। चलिए, ठीक है, ठीक है, तो ये बहुत सारी चीज़ें हमने डिस्कस की हैं और ये स्वरूप एक हो सकता है कल का, लेकिन बहुत शुक्रिया सभी खास मेहमानों का कार्यक्रम में जुड़ने के लिए।
तो उसके हाँ।
हमने जाने से पहले बहुत सारी चीज़ों का जिक्र किया है कि कल का कैबिनेट का स्वरूप क्या हो सकता है और साथ ही Jananayak Janata Party जो BJP के साथ गठबंधन में आई है, आने वाले पांच साल के दौरान क्या उसमें तस्वीरें Jananayak Janata Party के लिए बन सकती हैं, BJP की क्या स्ट्रैटेजी हो सकती है, इन सभी चीजों को लेकर बात की है। फिलहाल के लिए बस उतना ही, नमस्कार।